Hello everyone, welcome to GATE Academy. और अभी हम लोग बात करने वाले हैं जो गेट एग्जाम 2022 होने वाला है उसका जो एडमिट कार्ड आया है उसके साथ कुछ कुछ इंस्ट्रक्शन है और कुछ कोविड की गाइडलाइंस हैं, तो मैं उनके बारे में आपको बता देता हूं। तो जितने भी एस्पिरेंट ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं करा है तो वो डाउनलोड कर लें और उसके साथ इंस्ट्रक्शन पेज आपको खुलेगा डाउनलोड करने से पहले। तो वो इंस्ट्रक्शन पेज मैंने पहले से ही ओपन कर रखा है और आपको बता देता हूँ कि उस इंस्ट्रक्शन पेज में क्या-क्या लिख रखा है और क्या कोविड की गाइडलाइन उन्होंने दे रखी है, जिससे कि आप जब एग्जाम देने जाएं तो आप उन गाइडलाइंस का पूरी तरह से यूज़ करें और उनको फॉलो करें, जिससे कि एग्ज़ाम देने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो और जो भी आपके साथ लोग एग्ज़ाम देंगे उनको भी कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो पहला इंस्ट्रक्शन जो है हमारे पास उसमें हमसे क्या बोला गया है, अगर आप देखेंगे तो उसमें बोला गया है a printed copy of this admit card can be presented for verification along with the original. Original आपको एक वैलिड फोटो आइडेंटिफिकेशन प्रूफ लेकर जाना है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, आपको एक अपने साथ क्या लेकर जाना है, ओरिजिनल आइडेंटिफिकेशन प्रूफ आपको लेकर जाना है, चाहे वो पैन कार्ड हो, वोटर आईडी हो, आधार कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, आपको ये सब चीज़ें लेकर जानी है अपने साथ, इनमें से कोई एक, जिससे कि जब आप, अ, सेंटर पर पहुंचें तो आपका जो वेरिफिकेशन है वो प्रॉपर हो पाए, क्योंकि तभी आपको एंट्री मिलेगी एग्जाम देने के लिए। तो ऐसी गलती ना करें, इस इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़ लें। ठीक है, दूसरा इंस्ट्रक्शन अगर हम पढ़ें तो बात लिखी गई है admit card is considered to be valid only if both photograph and signature are clear. ठीक है, तो एडमिट कार्ड का जब आप प्रिंट लेंगे तो आप इस बात को इंश्योर कर लें कि आपका फोटोग्राफ और सिग्नेचर दोनों एकदम क्लियर आने चाहिए, ऐसा ना हो वो एकदम ब्लर क्वालिटी के आए हों, ऐसा मत करना। और ए फोर साइज पर ही आपको प्रिंट लेना है। ठीक है, और अगर हो सके तो आप ना कलर प्रिंट आउट ले लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, 10 या 15 रुपये जाते हैं प्रिंट आउट के, वो आप निकलवा लीजिएगा। ठीक है, दूसरी बात इन्होंने बोला है कि अगर आप एग्जामिनेशन जब देने जाएंगे तो वेन्यू पर आपको एटलीस्ट 90 मिनट्स पहले आपको पहुंचना पड़ेगा, जो आपका शेड्यूल्ड एग्जाम है उससे 90 मिनट पहले आपको जाना पड़ेगा। तो आप अपना टाइम देख लीजिएगा कि आपका, आ, फॉरनून सेशन है या फिर आपका जो मॉर्निंग सेशन है वो है, वो चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। ठीक, तो उससे 90 मिनट पहले आपको जाना पड़ेगा। अब अगर यहाँ फटाफट बात करें फोर्थ नंबर पॉइंट की, ठीक है, candidate will have go through the photo registration and then permitted to the occupy their seat 60 minute before the scheduled start of examination. ठीक है, और 20 मिनट पहले आपको कैंडिडेट के जो लॉगिन है वो आपको, आपको दे दिए जाएंगे। ठीक है, और स्टार्ट आपको कर दिया जाएगा उन इंस्ट्रक्शन को रीड करना। तो 20 मिनट पहले एग्जाम से आपको इंस्ट्रक्शन रीड करने रहेंगे। ठीक है, ये और एक चीज यह सबसे अच्छा उन्होंने बोल्ड लेटर में लिखा हुआ, अगर इसको आप देखेंगे तो ये क्या लिखा है, candidate will not be allowed to enter examination centre 30 minute after start of exam. अगर इन केस ऐसा होता है कि आप लेट हो गए हैं तो आप इतने भी लेट मत हो जाइएगा कि 30 मिनट से ज़्यादा आपको देने पड़े। ठीक है, आप हो सकता है लेट हो जाए तो 10-5 मिनट चल जाएगा, लेकिन आप ऐसा ना हो कि आधे घंटे लेट हो जाए तो आपको नहीं मिलेगी उसमें एंट्री एग्जाम देने में। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा।
और एक चीज़ और इन्होंने सिक्स पॉइंट में दे रखा है कि candidate will not permitted to leave the exam examination hall before the end of examination. तो एग्जाम जब तक खत्म नहीं हो जाएगा आपको नहीं दिया जाएगा एग्जाम छोड़ने के लिए, ठीक है। तो एग्जाम आप जब आप देने जाएंगे तो आप एग्जाम छोड़ नहीं सकते बीच में, आपको पूरा जब तीन घंटे हो जाएंगे उसके बाद ही आपको एग्जाम जो है वो वहाँ से लीव करने का मौका दिया जाएगा, ठीक है। During examination virtual scientific calculator will be available on the computer screen. ये तो सबको मालूम है, जितने भी लोग गेट की तैयारी कर रहे हैं कि वर्चुअल कैलकुलेटर रहता है, तो इसमें कोई नई बात नहीं है, ये तो हमको मालूम ही है, ठीक है। दूसरी बात यह, कैंडिडेट कोई भी कैंडिडेट हो वो अपने साथ कोई भी chart, table, paper, book, sheet, ये सब आपको एग्जामिनेशन हॉल में नहीं ले जाना है। रफ शीट जो है वो स्क्रेबल पैड जो है वो आपको मिलेगा रफ वर्क के लिए, तो ये आपको गेट अथॉरिटी जो है वो प्रोवाइड करेंगे, तो आपको कुछ भी ये ले जाने की ज़रूरत नहीं है। और ध्यान रखिएगा जब भी स्क्रेबल पैड आपको मिले तो आप उस पर अपना नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर लिख दें, ठीक है, क्योंकि अगर कोई एग्जामिनर वहाँ आकर कहेगा तो वो थोड़ा सा अच्छा नहीं रहेगा। आप पहले से ही एक एग्जामिनेशन जब हॉल में एंट्री करें तो अपने पैड पर अपना नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर लिख दें, जिससे कि एग्जामिनर को आपसे कहने की ज़रूरत ना पड़े और एक आप भी उस चीज़ को फॉलो करेंगे, ठीक है। और जब आप एग्ज़ाम दे देंगे तो उसके बाद वो रिटर्न कर दीजिएगा आप अपने इन्विजिलेटर को, जो भी इन्विजिलेटर वहाँ होगा, वैसे तो वो ले लेते हैं, अगर नहीं भी लेते हैं तो आप उसको रिटर्न कर दीजिएगा, ठीक है। ये तीसरी बात ये है, अगर हम ध्यान से देखें इसमें कि पर्सनल कैलकुलेटर और any kind of watches, wallet, mobile phone, ये सब अपने घर पर ही रख के जाएं या फिर एग्जामिनेशन सेंटर पर जमा कर दें, ठीक है। ये स्ट्रिक्टली जो है मना करे गए, not allowed है, ठीक है। एग्जामिनेशन हॉल में आप नहीं ले जाएंगे ये, ठीक है। ये ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसके लिए गेट गेट की जो अथॉरिटी है वो रेस्पॉन्सिबल नहीं है, जो भी गेट एग्जाम करा रहे हैं वो रेस्पॉन्सिबल नहीं है, ठीक है। अगर हम आगे बात करें तो candidate must bring their own pen, pencil, transparent water bottle. तो वाटर बोतल आप ले जा सकते हैं अपने साथ, ठीक है, और आप ओन पेंसिल ले जा सकते हैं, वो तो आपको लेके जानी पड़ेगी, आप पेन भी लेकर जाएंगे, ठीक है ये। लेकिन इसके साथ साथ अगर आप ध्यान से देखें, इस बार यहाँ कुछ नई चीज़ें बढ़ाई गई हैं। तो मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पर अलाउ करा गया पॉकेट हैंड सैनिटाइजर, ये आपको लेकर जाना है, वहाँ से कोई प्रोवाइड नहीं कराएगा। आप ये सोचें कि भाई मैं आ, वहीं मिल जाएगा मुझे या फिर गेट अथॉरिटी जो है वो हमको प्रोवाइड करेगी, ऐसा नहीं है, आपको अपने साथ लेकर जाना जाना पड़ेगा, ठीक है। Without proper face mask, face mask भी आपको लगा कर जाना पड़ेगा, नहीं तो आपको अगर फेस मास्क प्रॉपर नहीं होगा, गंदा होगा, एकदम घटिया क्वालिटी का होगा, तो आपको बाहर निकाल दिया जाएगा। तो आप ऐसी गलती नहीं करेंगे, प्रॉपर आप फेस मास्क एक नया खरीद लीजिएगा, वही लगा कर जाइएगा और सैनिटाइजर ले जाइएगा, ठीक है, ये ये चीज़। और दूसरी बात ये होना चाहिए कि mask must be in proper position throughout the candidate जो भी रहेगा, ठीक है, presence in the examination hall. जब तक आप बैठेंगे मास्क लगाकर ही आप पेपर देंगे, ऐसा नहीं है मास्क उतार के रख देंगे। मास्क उतार के अगर रखेंगे तो फिर आपको जो इन्विजिलेटर होगा वो आपको बार बार बोलेगा कि आप मास्क पहन के रखिए, जिससे आपका टाइम भी जो है ख़राब हो सकता है। तो आप फटाफट क्या करेंगे, मास्क को पहने रखेंगे, तीन घंटे तक आपको कैरी करना पड़ेगा, ठीक है। ये।
तो अगर हम एक और पॉइंट की बात करें तो ये कोविड से रिलेटेड पॉइंट है। इसमें क्या बोला गया, before entry to the examination centre the centre official may assess the health condition of the candidate. तो वहाँ पर आपका हेल्थ कंडीशन भी एसेस करी जाएगी, इसलिए बार बार बोला गया है कि आप 90 मिनट पहले पहुँच जाएँगे ताकि जो फॉर्मेलिटीज़ हैं वो पूरी हो पाएँ, ठीक है। All candidate must be follow the COVID related protocol in compliance with the order and directive of government of India and local authority. जो भी आपकी लोकल अथॉरिटी ने दे रखे हो, जहां भी आप रह रहे हो, अगर वहाँ लॉकडाउन है तो वहाँ कुछ ना कुछ आपको गाइडलाइन फॉलो करने के लिए बोला गया होगा, ठीक है। ये अच्छा, अगर एक और यहाँ पर नई गाइडलाइन के बारे में बात करें तो ये ट्वेल्थ नंबर की जो गाइडलाइन है ये सबको पढ़नी है क्योंकि कोविड रिलेटेड है, ठीक है। कोविड रिलेटेड है, आपका जो टेम्परेचर होना चाहिए वो 99.4 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। कफ या रनी नोज ये सब नहीं होने चाहिए आपके पास, ठीक है। इतना आप बच के रहें, अगर हो तो आप पहले से ट्रीटमेंट लेकर जाएं। तो इस चीज़ को आप पढ़ लीजिएगा, ये कोविड रिलेटेड गाइडलाइन है, इस ऐसा आपके साथ नहीं होना चाहिए, अदरवाइज आपको जो है वहाँ एग्जाम देने नहीं जाए, दिया जाएगा, रोका जाएगा आपको, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। आगे बात करें, on the examination day candidate must not have Covid symptoms. ऐसा ना हो कि आपको कोविड सिम्टम्स हो, आप देने चले गए और औरों को भी अफेक्ट कर दिया, ऐसा मत करिएगा। अगर हो तो आप पहले ही अथॉरिटी को बता दीजिएगा कि मेरे को एग्जाम देना है और कोविड सिम्टम्स हैं, ठीक है। ये तो ऐसा नहीं हो, वैसे तो कोशिश करेंगे कि कोविड ना हो, सभी को, सभी लोग स्वस्थ रहें और आराम से एग्जाम दें, अच्छा स्कोर करें। लेकिन ऐसा अगर कोविड का कुछ भी है तो प्लीज़ आप लोग बता दीजिएगा, हो सकता है वो आपके लिए कुछ अरेंजमेंट कर दें, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, इसीलिए थर्टीन नंबर पर ये मेंशन कर रखा है, ठीक है। उसके बाद अगर आप किसी भी जो गाइडलाइन है उसको अवॉइड करते हैं या उसको ब्रेक करते हैं, ठीक है, जब तक एग्जाम कंडक्ट हो रहा है उसके दौरान, तो आपके ऊपर लीगल एक्शन ले सकते हैं या फिर जो आपका कैंडिडेचर है उसको कैंसिल कर सकते हैं। तो ये टोटल गाइडलाइन है, इन सबको आपको पढ़ना है प्रॉपर, तभी आप एग्जामिनेशन हॉल में जो आपको गाइडलाइन दी जाएंगी उनको आप फॉलो करेंगे, क्योंकि आप पहले से पढ़ चुके हैं और पहले से आप इन सब चीज़ों का जो आ, मतलब जो फॉलो करनी है वो आप पहले से ही फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको पहले ही पेज पर मिलेंगी जब आप जो है जाएंगे इंस्ट्रक्शन लेने, इंस्ट्रक्शन ऑफ द कैंडिडेट लेने जाएंगे ना, तो इंस्ट्रक्शन ऑफ कैंडिडेट जो दिया जाएगा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से पहले तो आपको मिल जाएगा। तो मैंने सारी गाइडलाइन आपको पढ़ के सुना दी हैं, उसके बाद आप क्लिक कर कर, ठीक है, क्लिक करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो भाई बात यह है कि अब कोविड तो चल ही रहा है और एग्जाम भी होगा, क्योंकि एडमिट कार्ड आ चुके हैं और डेट भी फाइनल हो चुकी है। तो बस यही है कि अब आपको कोविड में ही एग्ज़ाम देना पड़ेगा और कोविड में एग्ज़ाम जब आप देंगे, कोविड में जब आप एग्ज़ाम देंगे तो आपको ये जो है मतलब प्रॉपर ये जो गाइडलाइन है वो फॉलो करनी पड़ेंगी, जिससे कि आप भी स्वस्थ रहें और आपके आसपास जो लोग हैं वो भी स्वस्थ रहें, उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो good luck from my side to all of you कि अभी जो है आप आराम से तैयारी करें, एग्जाम की डेट आ चुकी है, ठीक है, और बम्पर रेस्पॉन्स आपको देना ही देना है, चाहे कुछ हो जाए, क्योंकि इस बार गेट जो है वो कोविड सिचुएशन में हो ही रहा है, तो अपन को भी बेस्ट देना है जिससे कि हम अच्छी रैंक निकाल पाएँ और रैंक निकालने के साथ साथ हम अपना जो ड्रीम है उसको फुलफिल कर पाएँ। Okay, so bye bye from my side, thank you very much.